अगर आप YouTube की गली में भूले भटके इस वीडियो तक पहुंचे हो एंड आप इस प्राणी को फर्स्ट टाइम YouTube पे देख रहे हो तो बहुत ज़्यादा हाई चांसेस हैं कि आपने खुद के लिए एक नया गेमिंग Monitor बाय किया होगा जिसको आप अपने Laptop या फिर PC में कनेक्ट करके एक स्मूथ गेमिंग एक्सपीरियंस को एंजॉय करना चाहते हो, या फिर आप कोई इंथुजियास्टिक आदमी हो जिसने 4K या फिर 8K लेवल का कोई टीवी बाय किया है जिसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज एंड एबव का आपको रिफ्रेश रेट मिलता है एंड आप अपने PS5 या फिर PC से डायरेक्टली कनेक्ट करके अपने टीवी को एकदम हाई रिफ्रेश रेट में आप गेमिंग को एंजॉय करना चाहते हो, तो सबसे बड़ा चैलेंज आपको आएगा कि बॉक्स के अंदर में जो केबल मिला होगा आपको, चाहे वो डिस्प्ले पोर्ट का केबल हो या फिर HDMI पोर्ट का केबल हो, इनका जो लेंथ रहता है वो एक से डेढ़ मीटर ही स्टैंडर्ड रहता है। इनकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं रहती, कुछ सालों के बाद ये पपड़ी बन के निकलने लगेंगे। तो ऐसे केस में आपके पास बस एक ही ऑप्शन बचता है कि आप कोई थर्ड पार्टी केबल में इन्वेस्ट करो, चाहे वो S H D M I cable हो या फिर आपको डिस्प्ले पोर्ट का केबल हो। तो कौन सा आपके यूज़ के सिनेरियो के हिसाब से बेस्ट रहेगा उसके बारे में हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं Laptops के बारे में। तो Laptop में आपको कोई भी डिस्प्ले पोर्ट अवेलेबल नहीं होता है, आपको सिर्फ दो टाइप के पोर्ट्स उसके अंदर मिलेंगे। सबसे पहला होता है डिस्प्ले पोर्ट, जो कि बजट सेगमेंट का आप उठा लो या फिर आप कोई फ्लैगशिप लेवल का उठा लो, सब में कॉमन मिलेगा। एंड इनका केबल जो रहता है बाई करना वो काफ़ी सस्ता पड़ता है कंपेयर टू एक थंडरबोल्ट केबल के। अगर आप तीन मीटर लंबा थंडरबोल्ट केबल बाई करना हो तो आठ से दस हज़ार रुपये आपको पे करना पड़ जाएगा। तो उतना अंधा पैसा है भाई, तो डेफिनेटली आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ध्यान रखना कि आपके Monitor के अंदर में भी एक टाइप सी इन का पोर्ट रहे, तभी आप अपने Laptop से अपने Monitor को जब कनेक्ट करोगे तो वो अंदर में डिस्प्ले ले पाएगा। बट फ़ायदा उसका ये रहता है कि आपका जो सेटअप रहेगा वो बहुत ज़्यादा नीट एंड क्लीन रहेगा। इसका देख रहे हो, जब इसको आप कनेक्ट करोगे ना अपने Monitor या फिर पीछे Laptop से, तो ये काफ़ी इतना बड़ा निकला रहता है जो कि आपके लुक्स को थोड़ा सा ख़राब करेगा। अगर आप एक अच्छे क्वालिटी के HDMI cable में इन्वेस्ट करते हो तो वो आपको टेन एटी पी से लेकर फोर के लेवल तक वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का एकदम स्मूथ रिफ्रेश रेट निकाल के देगा। इसको मैंने जो टेस्ट किया तो बहुत सारा स्टैंडर्ड जो था वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का ही था, बट कुछ कुछ games like C S GO and Apex Legend में मुझे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ तक का रिफ्रेश रेट भी मिल रहा था। तो कुछ गेम्स ज़्यादा हाईली ऑप्टिमाइज्ड हैं HDMI cable के लिए, तो ये आराम से हैंडल कर ले रहा था। साथ में इसके अंदर में आपको डॉल्बी एटमॉस का ई आर का भी बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल जाता है। तो आप कोई बहुत ज़्यादा हाई ग्रेड का होम थिएटर भी कनेक्ट करना चाहते हो तो उसके लिए ये बहुत ज़्यादा सूटेबल रहता है। आप सौ दो सौ रुपये बचाने जाओगे ना तो आपको बहुत ज़्यादा क्वालिटी में डिफरेंसेस निकल के आएगा। तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगा कि एक ब्रेडेड क्वालिटी के, अच्छे क्वालिटी के HDMI cable में इन्वेस्ट करना, वो आपको आने वाले सात आठ साल बहुत अच्छे से सर्व करेगा। आप में से जो लोग एक PS5 ओन करते हैं उनको बहुत अच्छे से पता होगा, बट जो लोग एक नया PS5 लेने का प्लान करें, मैं आपको पहले ही बता दूं कि उसका जो मैक्सिमम रिफ्रेश रेट का जो कैप रहता है वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ पे रहता है। तो चाहे आप एक अच्छे क्वालिटी का डिस्प्ले पोर्ट में इन्वेस्ट करो या फिर आप एक HDMI cable में इन्वेस्ट करो, दोनों ही आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट स्मूथली निकाल के देंगे। ध्यान आपको क्या रखना है कि HDMI के साथ आप जाते हो तो इसके अंदर में आपको तीन वर्जन्स मिलेंगे, four K at thirty hertz, four K at sixty hertz and four K at one twenty hertz. ये वाला जो वेरिएंट आप मेरे हाथ में देख रहे हो ये four K at one twenty hertz का सपोर्ट करता है एंड आपको अपने गेमिंग के लिए इसी को बाय करना है, ना कि सस्ते के चक्कर में घटिया सामान मत खरीद लेना।
इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, अगर आपको परचेज करना हो आप जाके वहां से बाई कर सकते हो। ऑल्दो मैं आपको हमेशा यही रेकमेंड करूंगा, अगर आपके मशीन के अंदर में, चाहे आप PS5 use करो या फिर आपके पास कोई PC है, अगर उसके अंदर में Display Port अवेलेबल है तो हमेशा आपको Display Port के केबल के साथ ही जाना चाहिए। सबसे पहली चीज़, प्राइस में दोनों के डिफरेंस ज़्यादा नहीं है, साथ में इसके अंदर में आपको ज़्यादा बैंडविड्थ मिलता है, ऑलमोस्ट डेढ़ से दो गुना ज़्यादा बैंडविड्थ इसके अंदर में आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा एक और ऑप्शन आपको मिलता है, इसके अंदर में आपको एक लैचिंग के लिए तीथ निकल के आता है, जिसको आप यहाँ से प्रेस करोगे अंदर निकल अंदर घुस जाता है, वापस से जब आप इसको छोड़ोगे तो बाहर निकल जाता है। ये आपको एक सिक्योर लॉक अटेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। ये वक्त के साथ धीरे धीरे लूज भी हो सकता है, या फिर आप कभी शिफ्ट करो तो आपके टीवी से कनेक्शन लूज हो सकता है। इसके साथ कभी लूजनिंग का लफड़ा नहीं रहेगा। जब भी आपको इसको बाहर निकालना है, आपको इसको अंदर प्रेस करो, बाहर निकालो, वापस इंसर्ट करो, छोड़ दो, ये आपको लॉक बना के रखेगा, आपका कभी कनेक्शन का लूजनिंग का लफड़ा नहीं रहेगा। अब बात कर लेते हैं डेस्कटॉप पीसीज के बारे में। अगर आपके पास एक ऐसा मशीन है जो कि 120 एफपीएस से ज़्यादा जनरेट करने की कैपेबिलिटी रखता है, तो आपको एनी डे हमेशा Display Port का ही केबल में इन्वेस्ट करना है। सबसे पहली चीज़, आपको बैंडविड्थ ज़्यादा बेटर मिलेगा एक HDMI cable के, ऑलमोस्ट डेढ़ से दो गुना ज़्यादा बेटर मिलता है। आपको लॉन्ग रन में लेटेंसी वगैरह बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलेगा कंपेयर टू एक HDMI के। तो आपको फीचर्स इसमें भर भर के मिल जाएंगे एंड प्राइस ऑलमोस्ट दोनों का ही सिमिलर निकल के आता है। जो मैंने खुद के लिए परचेज किया उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। अभी जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ, अभी वो डिस्पैच हुआ, अभी आने में टाइम लगेगा। फ्यूचर में ये जो Monitor है ये मेरा इस Laptop की जगह पे कनेक्ट हो जाने वाला है, तो आपको बहुत ज्यादा प्यारा लुक निकल के आएगा मेरे PC के ऊपर में। इसके अलावा आपको कुछ और डाउट हो, आप मुझे बेझिझक होकर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, एकदम शर्माने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो से अगर आपको कुछ वैल्यू मिली हो, आपको कुछ नया सीखने को मिला हो, तो चैनल पे पहली बार आओ, सब्सक्राइब करके अपने भाई को सपोर्ट जरूर करना। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय एंड पीस।